और बर्बाद कर दिया है, पूरा संसार ज़िए संत्रस है, दुखी है, तो धर्म गुरू की वज़े से हैं, क्यों उस धर्म गुरू ने कहा कि नहीं, तुम हिंदू हो, कुरान अपने घर में नहीं रख सकते, तुम कुरान नहीं पढ़ सकते, तुम जावा मस्जिब में जाक धर्म गुरू यह कहते हैं, कि मैं कि टुम केवल गंडा, नहीं ने कि बोक मुझा है, तुम जाव करो में ने थे, तूम के मुझेद श्ल में करो शॉत वक्य सकते नहीं, तुम जान थे नहीं है, तुम जाल नहीं करो. इंधी अना ने कि को नित्प्षार्व में अभूता है कि यह युद्ध्ध हुआ मारी की बजह दुख से हुआ अब सीता स्वार्वाइन कोद्टे कि नुन वौह इसामी अभैको होता है उस। आयåल युपो मीश्त क alguma कशित्फ सन को रबंते हैं। सारा चार जार प्रष्ट इसलिए तुम सिदास जी को रगने पढ़े कि सीता भी प्यारी प्यादा हो गई गल्पी से और अगर द्रोपती नहीं होती तो महाबार्सी दो होता ही नहीं अच्छारा दिन तक क्यों लड़ते क्यों युद्ध करते इसलिए उन्हें कहा कि नहीं सीता का भूद देखना जरूर नहीं लोगदी का नाम लेना ठीक नहीं बस तुम भगवान का बजिन करो राम राम करने के अलावा कुछ नहीं यह धर्म गुरू इसलिए मैंने कहा कि जहां तक तुम्हे धर्म गुरू मिले वह बचने की जरूर थ में पुस्लिम संपर्दाए आ्याई면, साधार है है अगर माद भात का द्रृम्राइब तरह को कि अगमान रिक्सित्च उपर एक डेख्ली में कि आगयों बश नहीं है मुझा भाति टो को इंग्सड़ताए शन्पर्दाए है मैं प्रूस saem centrpolatि आया है, मैं हिंदू संपडाया, बहुत आयो है, मैं चेक्शिन संपडाया, कुछ नहीं आया, उन गर्मतों में नहीं है, यह आपने आपके कठगुरा में बन last कर दिया, और जहां हमें बन? कर दिया, वहां हमारा ज्ञान स्माप्त हो गया, आगे पढ़नी पर बुद्धु को मैं कैसे समझूँगा? और बुद्धु को मैं ही समझूँगा, तो एक बहुत बड़े ज्ञानी से मैं मंचित हो जाओंगा. फिर परस्वी में जो 1,700 को परस्वी करके बुद्धु को पैदा किया, मैं पर 3 साल 1,700 को बीकार गी, उस परस्वी की. तुम दूसों को आशा नहीं समझ लेते हैं कि उनके पती हमारी धायना बन जाती है और मैं कह सकता हूँ यह मरपड़ोसी बहुत बदमास असाला चोर है, उचक का है मुझे कहने हैं कोई संखोच है ही नहीं क्योंकि इसके लिए मुझे को सर्टिप्र देने की जुरूत नहीं, को पमान देने की जुरूत नहीं मैंने कह दिया, उस कह दिया और यह लड़की बहुत दूस्ट करिक्तर है, रोज मैं इसको गली माती जाकर देखता हूँ यह अच्छे गड़की लड़की नहीं बूस्ट के बारे में कमेंट करना, जीवन का एक बहुत बड़ा आनंद और जीवन का बहुत बड़ा सुख की बात है अपने आप को नहीं समझ सकते और यह उसलिए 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 अहम उस अहम को छोड़कर के जब मैं अपने आपको समझने की कोशिश करूंगा और अपने आपको समझने की क्रिया के लिए पूलन ब्रमाश मी अहम-ध्रमाश मी यह आपना मी कहते है यह उन्साचारी है यह मैं कहने बहुत ब्रमनडी हूँ ज़क कुछ दो लोगत हो प्रतिजर, महने कम सर्दिवय को गिममडी नहीं है और जुन को यह नहीं कहरें तो छोड़ दो, मेरे पास आजा वो कहें फिरे पास तो अहम है, जो कुछ चल है, जूठ है, कपट है अगर अगर मन तुझे या मैं मैं रोका तो तो कॉर्ण की तरह वापस बन जाएगा अगर न तुम्हें यां में रुका तो तो मारा सारा ज्यान सारा चिंतन सौट नो जाएगा ज़ाज बुद्ध कह रहा है कि कुछ नहीं जिन्दकी में अगर है तो मैं हूँ तो मुझे समझोगे तो तुम अपने आप जीवन को समझ लोगे या बुद्ध का कोई गमण नहीं बोल रहा है बुद्ध इस लिए समझा रहा है कि उन सिस्टों में ज्यान नहीं है चेत्ना नहीं है उन में आग नहीं है उन में चमिरारी नहीं है समझने कि क्रिया नहीं है उसमें अहम है उसमें को तोड़ने के लिए ऐसी क्रिया कर जा रही है इसलिए वाल बार कह रहा है कि तुम उस ब्रह्म को नहीं समझ पाओगे क्योंकि उस ब्रह्म में और भ्रह्म में बहुत बड़ा अंतर ही भी जहां ब्रह्म में पड़े, वहां ब्रह्म में समात हो जाएगा जहां अपने आपको उन समझेंगे नहीं, वहां ब्रह्म को भी नहीं समझ सकेंगे इसलिए जहां बुद्ध ये बाद, अपने अध्रम पड़ में प्रारम ने जहां प्रारम की लाइन कहर रही है उनका आनम उनका प्रेशिश ये का आनम अगर तुम्हें कुछ सीखना है कुछ ज्ञान पाप्ट करना है मेरे सारे जीवन का निचोर तुम्हें देखना है कि मैं जीवन में क्या थार क्या बनार कहा तो तुम फिर मुझे केवल मुझे समझो और तुर समझ देखी जरुत में इसलिए उनमें एक कलना है इसलिए उनमें एक मंटा है एक स्ने है एक अटेजमेंट है एक प्यार है और इसलिए धर्म गुरुणों ने इन सारे तक्षियों को स्मप्त कर दिया और हमारा जीवन एक जड़ बन गया क्यों जड़ बन गया हमें क्यों नहीं चीए इतना पैदा हुई हम उन्दिशियों की संतान विस्ष्ट और इसलिए की संतान और हम जड़ बन गये बिलकुल एक पंगू बन गये इसलिए बन गये कि हमारे उपर इक कहार किया गया उन्दिश्ट गुरु ने प्राहर किया है हमारे जीवन की आजमें जेक पत्त लिखा उसने लिखा कि क्या हम इस्त्रियां ओविन सब का उचान कर सकती है और क्या हम इस्त्रियां महावीर की उपास न कर सकती है और क्या हम अन्मान चालिसा का पार्ट कर सकती है किसी महिला में लिखा और बिचारी को गल्प नहीं लिख रही थी क्योंकि धन्मान गुरू ने कहा कि तुम अन्मान जी के पास नहीं जा सकती अन्मान जी के सामने नहीं बैठ सकती आल्म जी अतने कायर बुजदे लेकि तुमने जाते है, अल्माँ जी भाग जाएंगे? क्या हो जाएगे अल्माँ जी को तक्लिव क्या हो जाएगी? जब मैं वाक सकता तुम्हे देखकरके तो आल्माँ जी तो मुष् अगर तुम चली गई अगर इस्ती सिख्षत हो गई तो उनका स्वेम का अहम है जो एगो है जो उनका और यह सारे ग्यान के गंथ जो धर्मगंथ नबीर पुरान की बात नहीं कर रहा है कि जितने धर्मगुर्ण लिखे गए सब पुर्षों ने लिखे इसके उनका भी चली पुर्षों ने लिखे है पुर्षों आपना एकादी पत्ते साथिप करने के लिए पूरे भार्श्वर्षकी एक अरद जिंसंच्षा का पचाशबस प्रस्तों बिल्कुल प्याज पढ़ तो अगर थोड़ा भी सुनता देदी तो हमसे ज्यादा से ज्यादा ज्यानवान होती है इसरी बात को तुम भाम लेती है तुम पैचान लेती है पुरुष तो नहीं समय पाता है क्योंकि पुरुष की पुरुषता है कठोर ता है और कठोर व्यक्ति उसके अंदर एक रसदार परवायत नहीं हो सकती पुरुष एक चटान की तरह है तो इस तरह एक जलदार की तरह ह और कितनी भी कथोड चतान होगी बराबर जल धार पड़ेकी तुछ चतान को काट लेगी चतान को काट सकती है इतनी उसमें रस धार है जल की धार में ताकत है मैंगर जल धार को उपसे बंद कब गया कि नहीं तुम्हें कि खिल्दा चौका संभालना इसके लाग कुछ नहीं करना है तुम्हें राम का नाम नहीं देना है तुम्हें अमान जी का पाठ नहीं कर सकती तुम्हें राम जी का नाम नहीं दे सकती तुम्हें पूजा पाठ करना नहीं है तुमंहें उपासना नहीं करिए तुमंहें अने चाहीं पार्ट नहीं करना है तुम्हे सबें प्रमदारिए घुनόने इसे बात किया है यह पुरुष्टै, ने उनकी जीवन की विडिममिना थी, जीवन की कमिया थी जीवन की डिश्चाय थी इस लिए हमारा ध्यारुत सब्द बिलकुल एक अलग चीज जानद सेत्म हमारे चीज अलग है जहां संकला जारे की यह इनकी व MORना है और रिषॉन उन्यास जीवन का इक विदमना ना थी संकला थी संकला जारे की लिमितेशिंस थी संकला जीवन का एक इस्त्रीयों को शिष्ट से बना दिया गया, तो अपने आप में मेरा सुम्यास दर्म खर्णित हो जाएगा, अपने आप को बचाने के लिए उन्हों ने एक बहुत बड़े अभाव की एक बहुत बड़ा चेतना समाप्ति कर दी, एक ज्ञान का फुन्द समाप्ति कर दिया, एक बहुत बड़ा प्रवाब बन कर दिया, और उसका परिणा हम पचीस से बस्तों तक भुगत रहे, संट्रा चारी की नियुन्ता थी, क्यों नियुन्ता थी, साजी में के जीवन में एक भावना, एक ठूंसमा आगया की, सुम्यासी, इस्त्रीयों के आपका खाना नहीं ख जहां में अहम सब बोलगा, इसकी जमा बोल रहा है, अहम दमासमी, तो ब्रम्म तक पहुंचने के लिए, इस अहम को भी तोड़ना पड़ेगा, अगर यह अहम नहीं तोड़ा, तो फिर हम एक बार फिर अगले पचीस सो वस्तों तक, अगले दो जार वस्तों तक, फिर एक बाद तो बिलकुल और अंडेड परसेंट निश्चित है कि जीवन में अगर बन की साधना करनी है, जीवन में अगर जड़न बाके दसन करने है, जीवन में अगर उस मन पक्षपा और आत्म पक्षपा पहुंचना है, तो पुरुस को इस्त्रियों के गुन प्राप्त करने ह पुरुस को इस्त्रियों के गुन प्राप्त की है, पुरुस उन आत्म स्चेतना को प्राप्त करी नहीं सकता, बिम नहीं बन सकता, फूद बन सकता है, एक जड़ बन सकता है, एक चेतना हीन बन सकता है, क्योंकि इस्त्रियों के गुन है दया, प्रेम, करना, ममत्व, स्नेह, आचयेशमें, मातर्तु हैं एक भावना, एक हदैपक्ष पुर्स बुद्धी से सोचता है हर एख़र, एक ही बात इसलlia भावना से सोचती है अपने हदैपक्ष से सोचती है क्योंकि वह उस पीडा को जानती है उस दर्द को इसास कसकती है कि एक पुर्स उत्म्न करने में, कितना दर्द, कितनी तक्लीव, कितनी वेदना, understanding को सबसे गोर, कस्त उसको भोगिना पढ़ता है, पुर्स उस दर्द को महसुँच नहीं कर सकता है, पुर्स दर्द महसुच नहीं कर सकता है, इसलिए प् RAW बैगना कर सकता है, इसलिए जीवन में कठोर बन सकता है और कठोर बनना जीवन की निम्टा है, अहम है उस अहम को तोड़ने के लिए उस कस्त को एसास करना पड़ेगा उस अहम को तोड़ने के लिए उस ममत्तो को, उस पेम को, उस दया को अपन दस थापन करना पड़ेगा है गुर्फो करूं के नहीं है, पुर्फ के नहीं है और पुर्फो से नहीं है और अगर पुर्फ होका तो तुम मन में सोचे किसाना क्या साना आदमी है साना गया दीता अब तुम उसके प्रती प्रती भाव रखी नहीं सकती प्रती प्रती मेरे उपर प्रहार करें मैं बाहर जाने चाहती है हरोजय को फाव उसके रोके मुझे रोके मुझे करें साना आएं इस बड़ी खुस होती है कि कोई है यह मेरा जो मुझे रोटा है अगर नहीं रोके तो थो पती क्या है आटियों प्रती तो मेरे प्रती मैं सकता है है पुरुष बनता है, नगर पौरुष ता, साधना के छेत्र में कोई सबलता नहीं दे सकता। साधना के छेत्र में तो अपने आप में एक हवे पक्सी खुला होना चाहिए। हवे पुरुष के पास होता ही नहीं। पुरुष के पास केवल बुद्धी होती है। उसके पास कठोड़ता होती है, उसके पास केल प्रहार करने की शम्ता होती है, और प्रहार करके बहुत खुश होता है, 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 प्रहा अब आप उसको जरूरी है दिखा ले किसको दिखा रहा है फिर वो गूंगाम के जहां भी विने तप्नी इस्ता में दिखा ही पड़ती है और तप्नी खायते है तो नहीं बहुत बदमाई तो मैं बदमाई सी का बात को सुली का है को तरीक है अब तुम को फिर की सी क्या है पिटरारी तो इश्ता थे में देखें दुम करदे नरी हम अब बुढकी है तो मिलयकम तो मार रह तो मिन्य थे लिज्क रहा है यहां हम्म्रमा स्ते इंसता जहीं दो Sor bag रह कोने क्यों की मेरे जीवन की निवनता रही संक्लाचारी कह रहा है इसलिए नहीं नहींता रहें कि मैं समझ नहीं पाया कोई जरूर नहीं संक्लाचारी सब को समझ बैठावा कोई जरूर नहीं कि हमारे पिता जी बहुत महां ज्यानी होई हमारे पिता जी में कमिया हो सकती है और अगर पुत्र है तो साब कहता है ये मेरे पिता जीम कमी थी ये मेरे पिता जीम विशेफ्ता थी ये सुन्ता है मेरे पिता जीम सराभी थे ये उनकी मुन्ता थी कमजोरी थी मगर बहुत बैयावान थे ये उनकी विशेफ्ता थी तुम सोचुगे हैं कि थे अगर गाल पर चंटा मारें दूसरा गाल उसके सामने करो अगर बुद्ध कहे हैं कि अगर तुम्हे कोई गाली दे तो गाली तो बहुत मत ज़तों जो चीज लोगी हैं नहीं तुम्हाल पास रहेगी नहीं इस गाह में गए और गाह में ब्द्द को गालीयां दी, जब आप एविकार नहीं दी आप जब कोई चीज आप देंगे और में लूँगा ही नहीं, तो मेरे पास कहां से आई अधेती? तो आप ने दी और आप खितास रही, आप कोई कपड़ा दे, कोई धान दे, कोई गस्तु दे, कोई शास दे, और मगया नहीं लूगा, तो किस के पास रहेगी, तो आपने गाली दी मंतुली नहीं, आप अपने जाने, और हम सोचा तरह किया बुद्ध एसाला कैसा है वेग द तुम्हारे पास वो अधे जो चाहिए इसलिए कि हमारे सास्त्रों ने का जो नहीं तुम ताकत्वान हो तुम मर्द हो तुम मत्याचार करोगे और मेरे हमारे सुनालियों में अब तुम बहुत बदल गया है जब मैं छोटा था तब मैं नो साल की उन्हें मेरे साधी कर दी रिजिस्टर की सब्रों और उस दमाने में आज से पचास साल पहले और मेरे समाज में पत्ते एक समाज की बात है रहां कहता है कि बस जो और को रोज सुमें उठे दो जूते लगाए और दो सान को लगाए वे प्लेश कर दो खाए कर दो खा कर दो से लगए